हेलो गाइस, गुड इवनिंग। मैं निर्भय सर, आप लोग सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल EDUFIBER पे स्वागत है। तो आप लोग को पता है कि 30 अप्रैल को झारखंड पॉलिटेक्निक का एग्जाम है और मैं झारखंड पॉलिटेक्निक में पूछे जाने वाले लाइट से महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आया हूं। तो चलिए दोस्तों, नो लेट नो वेट के साथ आज की इस सेशन को क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं और दम लगा देंगे आप पानी में और उड़ा देंगे एमसीक्यू तूफानी में। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन लेते हैं और देखते हैं इसका क्या आंसर होने जा रहा है। यानी 60 क्वेश्चन आपको मैं करवा दिया था और मैंने वादा किया था कि हर एक चैप्टर से आपको 100 प्लस एमसीक्यू करवाऊंगा और मैं वादा को पूरा करूंगा, इसलिए लेके आया हूं 61 से। कहा गया है कि लेंस की शक्ति लेंस की फोकस दूरी से किस प्रकार संबंधित है। तो लेंस की जो शक्ति है वो लेंस की जो पावर है वो फोकस से किस प्रकार संबंधित है। तो लेंस की पावर इक्वल टू होता है one upon F, one upon F. तो लेंस की जो शक्ति है वो पावर से वन अपॉन एक्स से संबंधित है। तो क्या होगा, एक्स से प्रत्यक्ष समानुपाती होगा, यानी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसका, वन बाई एफ से, है ना। वन बाई एफ से क्या होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, यानी हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। जो पावर होगा वो वन बाई एफ से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा टू वन बाई एफ से, है ना। चलिए, तो इकसठ नंबर का आंसर हो गया आपका बी नंबर। चलिए बासठ नंबर पे आते हैं मेरे प्यारे मित्र। नेक्स्ट बासठ नंबर में बोला गया है, जल में आंशिक रूप से डूबी हुई एक पेंसिल वायु और जल के अंतरापृष्ठ पर प्रतिस्थापित प्रतीत होती है, यह किसके कारण होता है। A pencil partially immersed in in water appears to be displaced at the interference of air and water, this is due to. तो बताओ ये क्या है, यहाँ पर पेंसिल की क्या की बात हो रही है, पेंसिल का पोजीशन को लेकर बात हो रहा है। तो पोजीशन में बदलाव, क्या आंसर मानेंगे, पोजीशन में जब भी बदलाव होगा तो आंसर बोलना है डिस्पर्सन ऑफ लाइट, यानी कि प्रकाश का क्या, अपवर्तन, है ना। ऑप्शन पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, सीधे ऑप्शन ढूंढो कि राइट आंसर क्या है। मैं सारा कुछ आपको क्लासरूम में करवा दिया। तिरसठ नंबर बोला गया है कि दूरदृष्टि दोष ग्रसित नेत्र का निकट बिंदु क्या होता है। दूरदृष्टि दोष से जो ग्रसित व्यक्ति होते हैं उसका नियरेस्ट पॉइंट के बारे में पूछा। Near point of an eye suffering from long sightedness is, तो क्या होगा, निकट दृष्टि, जो दूरदृष्टि दोष से ग्रसित व्यक्ति होते हैं उसका जो निकट बिंदु होता है वो 25 सेंटीमीटर से क्या होता है, दूर चला जाता है, यानी कि 25 सेंटीमीटर से क्या होगा, ज्यादा होगा, तो ग्रेटर देन 25 सेंटीमीटर, यानी कि इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट।
क्वेश्चन नंबर चौसठ बोला गया है कि एक व्यक्ति को माइनस पॉइंट फाइव डायोप्टर शक्ति के लेंस की आवश्यकता है तो उसका दूरस्थ बिंदु कहाँ है, है ना। A person requires a lens to, uh, of power 0.5 dioptre, तो where is his far point, तो उसकी कहाँ होगी। यानी हमसे पूछा है ये बताओ कि P is equal to क्या होता है, P is equal to one by F होता है। अब देखिए यहाँ पर P का मान कितना है, तो P का मान जो है आपको पॉइंट फाइव है, इजकल टू क्या होगा वन बाई एफ, तो F is equal to क्या होगा one by zero point five. अब ये पॉइंट फाइव हटेगा तो यहाँ पर कितना आ जाएगा दस, यानी कि एक बटा दो, ये दो कहाँ चल जाएगा ऊपर में, तो आंसर क्या आएगा दो मीटर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number C, option number C will be the right answer of this question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 65 मेरे प्यारे मित्र क्या बोल रहा है, what is the colour of a sky viewed from surface of the earth, surface of the moon. चंद्रमा के धरातल से देखने पर आकाश का रंग का, कैसा होता है, तो आकाश का रंग कैसा होता है, काला होता है। काला कहाँ पे होता है, तो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number D. No let no bet, जितने लोग आप लोग भी जानते हो कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ कि किसका आंसर किसका सही है। क्वेश्चन नंबर छियासठ को देखिए और बताइए इसका आंसर क्या है। एक व्यक्ति समाचार पत्र को सहजता से पढ़ने के लिए आंख, आंखों के लिए आंखों दूर से रखकर पढ़ता है, तो उसे कौन सा लेंस है। A person holds newspaper far from, far from his eyes to read its comfortably, comfort, comfortably then he has. क्या है उसे, उसे मोतियाबिंद है, उसे जरा दृष्टि दोष है, उसे दूर दृष्टि दोष है या निकट दृष्टि दोष है, कॉन्ट्रैक्ट है, प्रेसबायोपिया, हाइपरमेट्रोपिया या मायोपिया। बताओ वो दूर रखकर पढ़ रहा है, वो दूर रख के पढ़ रहा है, इसका मतलब है ना निकट में नहीं, उसका मतलब दूर रख के पढ़ रहा है, इसका मतलब उसका निकट पॉइंट जो है वो 25 सेंटीमीटर से क्या जा चुका है, दूर जा चुका है, इसका मतलब उसे क्या है, दूर दृष्टि दोष, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको हाइपरमेट्रोपिया, यानी कि option number C will be the right answer of this question. चलिए क्वेश्चन नंबर सड़सठ पे आते हैं प्यारे मित्र। क्वेश्चन नंबर सड़सठ में बोल रहा है कि वह दृष्टि दोष जिसमें दूरस्थ बिंदु अनंत से निकट आ जाता है, यानी जो हमारा फार पॉइंट है वो निकट पे इंफिनिटी पे ना रखकर उससे आगे आ गया। The eye defect in which far point shifted shift nearer than infinity, तो अगर अनंत से आगे आ गया तो इसका मतलब उसे क्या है, निकट दृष्टि दोष है, यानी कि option number D will be the right answer of this question. और इस टाइप का जो सारा थ्योरी है मैं अपने क्लासरूम में आप लोग को बता दिया हूं। चलिए क्वेश्चन नंबर अड़सठ पे आइए। कहता कि power of the lens suggested by ophthalmologist is plus two point five dioptre then. तो बताइए प्लस में है, इसका मतलब कौन सा लेंस होगा? उत्तल लेंस होगा, यानी अवतल नहीं होगा, अवतल नहीं होगा। अब बताओ 2.5 डायोप्टर है तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं? फाइव बाई टू। ये हमारा पावर है, पावर किसके बराबर होता है? वन बाई एफ। तो एफ बराबर क्या हो जाएगा आपको? टू बाई एफ बराबर हो जाएगा मेरे दोस्त यहाँ पर फाइव बाई टू। अब ये एफ बराबर निकालोगे तो टू बाई फाइव हो जाएगा। ये टू बाई फाइव क्या है? मीटर, सेंटीमीटर में लाना तो सौ से गुना कर दो, ये कितने बार में कट जाएंगे? बीस, बीस दूना चालीस सेंटीमीटर, चालीस सेंटीमीटर हो जाएगा उत्तल lens. Option number C will be the right answer of this question. No let no bet. जल्दी से बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा सिक्सटीन सेवेंटी, अरे नंबरिंग गलत है, कोई बात नहीं। चलिए सेवेंटी नंबर क्वेश्चन के देखिए, कोलाइडल कणों द्वारा प्रकाश का विकिरणन है। The scattering of light by the colloidal particles is, क्या कहलाता है? वो कहलाता है टिंडल इफेक्ट। ये भी भाई इसके बारे में भी आप लोग को मैं क्लासरूम में बताया था कि टिंडल इफेक्ट क्या होता है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन नंबर इकहत्तर पे आइए मेरे दोस्त और मेरे चाहने वाले मेरे बच्चे। बोलता है कि तारे की टिमटिमाहट का कारण क्या है? तारे टिमटिमा रहे यानी कि चेंज इन क्या है? पोजीशन। चेंज इन पोजीशन है तो क्या मारेंगे आंसर? प्रकाश का अपवर्तन। कहां पर दिखा हुआ है? तो वायुमंडलीय अपवर्तन, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर। सारा कुछ करवाया है, बस आप लोग लगा दो आग पानी में और बना दो। जब श्वेत प्रकाश का प्रकीर्णन होता है तब निम्न में से कौन सा रंग सबसे ज्यादा झुकता है? कौन सा ज्यादा झुकता है? आप लोग को बताया था बैगनी। अब देखो बैगनी कहां पर है, यानी कि इंडिगो, इंडिगो यानी कि आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर। ठीक है, अरे ठीक है कि नहीं? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, तिहत्तर पे आइए, क्या बोलता है? उम्र बढ़ने के साथ आंखों की सुविधा की शक्ति कम हो जाती है, इस स्थिति को क्या कहा जाता है? The power of accommodation of the eye usually decreases with ageing, this condition is called as, क्या कहलाता है? तो उसे हम लोग बोलते हैं दिन पे दिन घट जाता है, उसे बोलते हैं हम लोग प्रेसबायोपिया, यानी कि जरा दृष्टि दोष। यानी कि राइट आंसर हो जाएगा option number B will be the right answer of this question. Question number चौहत्तर में आते हैं, क्या बोलता है? आंख के लेंस की फोकल लंबाई को समायोजित करके विभिन्न दूरी की वस्तुओं पर मानव आंख केंद्रित कर सकती है, इसे क्या कहते हैं? The human eye can focus objects at different distance by adjusting the focal length of the eye lens, this is called, क्या कहते हैं? तो उसे एकोमोडेशन कहते हैं। एकोमोडेशन कहाँ है? ऑप्शन नंबर बी पे। यही था पावर ऑफ एकोमोडेशन जो कि मैं आप लोगों को क्लासरूम में बताया था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number B. Question number 75, question number 75 में क्या बोल रहा है मेरे दोस्त? लेंस की शक्ति की एस आई इकाई क्या है? The S unit power, the S I unit of power of lens. Lens की शक्ति को क्या बोलते हैं प्यारे मित्र? तो आप लोग सभी को पता है कि लेंस की शक्ति को डायोप्टर बोलते हैं। तो आज की क्लास को हम लोग यहीं पर स्टॉप करते हैं, आगे के क्वेश्चन को हम लोग कल देखेंगे। नो लेट नो बेट के साथ। Thank you, bye bye. जिसका जितना सही हो रहा है कमेंट बॉक्स में टाइप करके जरूर बताना कि सर आपने इतना क्वेश्चन बताया, मेरा इतना सही हुआ है, है ना। और जितने लोग चैनल पे नए आए होंगे वो वीडियो को एक बार लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, अपने दोस्तों को शेयर करेंगे। और झारखंड में जितने भी पॉलिटेक्निक की तैयारी कर रहे हैं सबों के लिए ये रामबाण साबित होगा, क्योंकि मैं तैयारी कर रहा हूँ आप लोगों के लिए भी और करवा रहा हूँ मस्ती से। तो नो लेट नो बेट। चलिए।